एक गाउं में दो भाई अपने अपने परिवार के साथ रहते थी एक भाई अमीर था तो दूसरा गरीब दिवाली आई सारे गाउं में खुशियां मनाई जा रही ही थे परन्तु छोटे भाई के पास तो खाने लाइक भी कुछ नहीं है नहीं था वे बड़े भाई के पास मदद मांगने गया बड़े भाई ने दुदकार कर बैरंग वापिस फेज दिया बेचारा उदास लोट रहा था कि रास्ते में एक बुढ़ा दिखाई दिया बुढ़े के पास लकडियों का एक बड़ा सा गठर था बुढ़े ने उससे पूछा क्या बात है बेटे बहुत उदास हो दिवाली पर तो खुशोना चाहिए काहे कि दिवाली ताओ मेरे भाई ने भी मेरी मदद नहीं की मेरा परवार भूखो मर रहा है और मैं कुछ नहीं कर पा रहा जदी तुम मेरी मदद करो इन लकडियों के गठर को मेरे खर पहुचा दो तो मैं तुम्हें जो दूँगा उससे तुम अमीर हो जाओगे चोटा बुढ़े के पीछे चलता हुआ लकडियों के गठर को उसके घर छोड़ाया बुढ़े ने चोटे को एक मालपुआ दिया और बोला जंगल में जाना एक जगह अजीब तरह के तीन पेर तुम्हें दिखेंगे जिसके पास एक चटान होगी ध्यान से देखोगे तो चटान के कोने में तुम्हें गुफा का एक मुँ दिखेगा गुफा में चले जाना वहाँ तीन बोने रहते हैं मालपुआ उन्हें बहुत पसंद है वैसे किसी भी कीवद पर छोड़ेंगे नहीं तुम उनसे धन नहीं मागना बलकि कहना मुझे पत्थर की चक्की दे दो चोटा भाई गुफा में जा पहुंचा उसके हाथ में मालपुआ देखकर एक बौना बोला ये मुझे दे दो मैं तुमें इसके बतले में जो कहोगे दे दूँगा चोटा बोला मुझे बस अपनी पत्थर की चक्की दे दो चक्की लेकर चोटा जैसे ही चलने लगा बौना बोला इसे मामूली चक्की ना समझना इसे घुमाने पर तुम जो मांगोगे इसमें से निकलता रहेगा इच्छा पूरी होने पर इस पर लाज रंगा कपड़ा डाल देना समान मनना बंद हो जाएगा चक्की लेकर छोटा भाई घर पहुंचा पत्नी और बच्चे भूखे थे उसने कहा यहाँ पर एक कपड़ा बिछाओ कपड़ा बिछाकर चक्की उसके उपर एक किनारे रखकर छोटे ने चक्की चलाई और बोला चक्की चक्की चावल निकाल बस चावलों का धेर लगना शुरू हो गया लाल कपड़े से चक्की को धंक कर छोटे ने फिर कपड़ा हटाया और दुबारा चक्की चला कर बोला चक्की चक्की दाल निकाल धेरों दाल निकलती रही थोड़ी देर बाद छोटे ने चक्की को धंक दिया दाल चावल बना कर सबने अपना पेट भरा रात सब ने चैन की निंद ली, बचे हुई धेरों चावल और दाल को लाद कर छोटा अगले दिन बाजार में बेच आया वापस आकर उसने फिर वही क्रम अपनाया और इस बार धेरों गेहूं, चावल, भिन भिन दाले चक्की की मदद से निकाली और बेच कर धेरों पैसे कमा आया दिनों में ही वे अपने भाई से भी ज्यादा अमीर हो गया चक्की की मदद से कभी घी, कभी तेल, कभी नमक, कभी मसाले, कभी बादाम, कपास, जो चाहे उसे प्राप्त होता रहता था बड़ा भाई उसकी खुशाले से जलने लगा, उसने सोचा, चंद दिनों पहले तो ये भूखों मर रहा था अब इसकी हाथ क्या लगा, जो ये मुझसे विज्यादा धनी हो गया है एक रात, चुप चाप वो छोटी की घर में चुप गया, सारा भेद उसके आगे खुल गया अगले दिन, जब छोटा बाजा समान बेचने गया था, तो बड़ा भाई छोटी की घर पहुँचा और उसकी घर से चक्की चुरा कर ले आया, और अपने परिवार को लेकर दूर कहीं टापू में जाकर बसने की इरादे से घर से चल पड़ा समुद्र की नारे पहुच कर उसने एक नाव खरी दी, सभी उसमें बैट गए और नाव में बैट कर टापू की और चल दिये उसकी पत्नी हैरान थी, कि एक बेकार सी चक्की लेकर उसका पती सारा घर बाहर छोड़ कर हम सब को लेकर कहां जा रहा है बड़े भाई ने पत्नी की जिग्यासा शांत करने के लिए चक्की को घुमाया और बोला चक्की चक्की नमक निकाल बस फिर क्या था, नमक का धेर नाव में लगना शुरू हो गया और नाव डूबने लगी बड़े भाई को चक्की बंद करने का उपाय तो पता नहीं था उन सब की जल समाधी बन गई सभी चक्की समेथ समुद्र में डूब गए कहते हैं कि चक्की अब भी घुम रही है तभी तो समुद्र का पानी खारा है शीक्षा लालच बुरी बला है